शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पर मर मिटने वालों का यही बाधी निशा होगा वेलकम मैं नाक मिशाल शेतरी, 3rd Battalion, D9 गोर्खा राइपल, चिंडिक, 56 Mountain Brigade की तरफ से आप सबी लोगों का इस कारगिल वार मिमोरियल पर आर्दिक अभिनंदन करता हूँ यहाँ कारगिल वार मिमोरियल कारगिल शहीदों की याद नवंबर 2004 को बनाये गया था इस कारगिल वार मिमोरियल को यहाँ बनाने का मुख्य कारण यह था की कारगिल यूद का एक बड़ा भाग दराज सेक्टर में ही लड़ा गया था इसके अलावा आप लोग जिस इस्तान पर खड़े हैं यहाँ से उन पहाडियों के चंड एक चोटिया नजर आती है यहाँ पर पाकिस्तानी आर्मी अपना कब्दा जमाय बैठी थी जिनके नाम इस प्रकार है आपके सामने जो पहाड़ी दिखाई दे रही है नाम तोलोलिंग अगर आप लोग अपनी नजर थोड़ा भाय की और स्काइलाइन पर ले जाए तो तीन पिंपल दिखाई देते हैं जो अभी बातलों के कारण दिखाई नहीं दे रहे है नाम तोलोलिंग टॉप तोलोलिंग टॉप से भाय की और बढ़ता हुआ इसपर अगर आप लोग अपनी नजर पूरा भाय की और स्काइलाइन पर ले जाए तो दो नोकिली चोटिया दिखाई देती है ताइने वाली नोकिली चोटि जो भी बातलों के कारण दिखाई नहीं दे रहे है नाम टाइगरिल टाइगरिल से बाहे की और बढ़ता हुए असपर उसी इसपर पर दूसरी नोकी नी चोटी जो हलकी बरब से गिरी हुई है नाम राइनोहॉन टाइगरिल और राइनोहॉन के बीच चंद एक पोस्ट है जो यहाँ से दिखाई नहीं देते जिनके नाम इस प्रकार है इंडिया गेट, एलमेट टॉप, शीवलिंग पोस्ट और रॉकी नॉप वापस राइनोहॉन आइनोहॉन से बाइची और बढ़ता हुआ इस पर सबसे बाइवाला उचा टॉप जो पूरा बरब से धका हुआ है जो की पार डिस्टंस पर दिखाई दे रहा है नाम 0.4875, 0.4875 को हम बत्रा टॉप के नाम से भी जानते हैं क्यूंकि क्याट्रिन मिक्रम बत्रा यहाँ मुख्य कारा निया थे कि शिमला समझौते के तहब 1972 में भारत और पाकिस्तान के बीच यहाँ एग्रिमेंट साइन हुआ था कि विंटर के सीजन में दोनों देश की सेनाय एलोसी को छोड़तर कम बरफिले वाले इस्थान पर चले जाएंगे क्योंकि सर्दियों के मौसम में दोनों देशों की सेनायों को यहाँ रहने में काफी मुश्किले होती थी सर्दियों के मामने में यह इस्थान विश्व में दूसरे और एशिया में प्रथम इस्थान पर माना गया है 9 जन्वरी 1995 में यहाँ का टेंपरेचर माइनस 60 डिग्री सेल्शियस रिकॉर्ड किया गया था 1998 के विंतर के दोरान जब हमारी भारतिय सेना एनोसी को छोड़कर कम बरफिले वाले इस्थान पर चली गई तकरीबन ऐसी 400 चोटियों पर अपना कब्जा जमाय बैठे थे यह इलाका गुम्री से लेकर साउट गलेशियर तक तक तकरीबन 150 किलोमिटर एरिया कैप्चर किया हुआ था कारगिल यूद 20 में 1999 को शुरू हुआ और 26 जुलाई 1999 को समाप्त हुआ इसलिए परतेख और 26 जुलाई को विजे दिवस के रूप में इस स्कारगिल वार मिमोरियल पर मनाया जाता है आप लोगों के सामने तोलो लिंग पहार पर दुश्मन अपना कब्जा जमाय बैठा था भारतिय सेना की ओर से तोलो लिंग पर कैप्टर करने के लिए 18 गिर्नेडियर बटालियन को डिटेल किया गया 18 गिर्नेडियर बटालियन द्वारा ओपरेशन को लॉंच किया गया परन्तु दुश्मन की अच्छी पोजिशन और प्रभावित पायर के कारण बटालियन की मुव्मेंट को रोग दी गई मुव्मेंट केवल अंधेरी रात और खराम मौसम में ही सफल हो सका काफी दिनों के संगर्ष के बाद बटालियन अपना फंवेस बनाने में सफल रही 18 गिनेटियर बटालियन का साथ देने के लिए दू राजपुताना राइपल को डिटेल किया गया दोनों ही बटालियनों ने अच्छी प्लानिंग के साथ 20 में से लेकर 13 जून 1999 तक चले इस ओपरेशन के दोरान भारतिये सेना के चार ओफिसर, तीन जूनियर कमिशन ओफिसर और 33 जवान वीरगती को प्राप्थ हुए तोलो लिंग पर अपना कैप्चर करने के बाद भारतिये सेना का ध्यान सीधा टाइगरियल की तरफ दिया क्योंकि वहाँ बैठा दुश्मन डारेक्ट एनेच वन पर प्रभावित फाय डाल रहा था जिससे हमारी सेना की कौनवई और सिविल गाडियों को आने जाने में काफी मुश्किले हो रही थी टाइगरियल पर कैप्चर करने के लिए भारतिये सेना की यूर से 18 गिनेडियर बटालियन और 86 बटालियन को डिटेल किया गया दोनों ही बटालियनों ने अच्छी प्लानिंग के साथ 3 जुलाई से लेकर 8 जुलाई 1999 तक चले संगर्सपूर ओप्रेशन के दोरान तीनों दिशाओं से हमला किया और दुबारा टाइगरिल पर कैप्चर किया इस ओप्रेशन के दोरान भारतिये सेना को काफी बड़ा नुपसान उठाना पड़ा इस operation के दौरान भारतिय सेना के एक officer, चार जूनियर कमिशन officer और तीस दवान बीरगती को प्राप्त हुए और एक सो बीस दवान घायल हुए इसी operation के दौरान 18 गिर्नेडियर बटालियन के गिर्नेडियर योगेंदर सिंग यादब की महान बहादूरी और अदम में साहस को देखते हुए उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया और उन्ही के पार्टी कमांडर लेटनन बलवान सिंग की महान बहादूरी को देख देखते हुए उन्ही की बटालियन 13 जमुएन कश्मीर राइपल को 04875 पर कैप्चर करने के लिए डिटेल किया गया और उसी के दूसरे फीचर पिंपल 1, पिंपल 2 और वेलबेक पर कबज़ा करने के लिए 17 जाट बटालियन को डिटेल किया गया और ट्विंडम पर बटालियन को डिटेल किया गया तीनों ही बटालियनों ने अच्छी प्लानिंग के साथ 4 जुलाई से लेकर 10 जुलाई 1999 तक चले संगर्स्पूर ऑपरेशन के दोरान 4 दिशाओं से हमला किया दुश्मन को मुद तोड जवाब दिया और दुबारा तीनों पोस्टों को अप बटे कबजे में किया इस ऑपरेशन के दोरान भारतिये सेना को सबसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ा इस ऑपरेशन के दोरान भारतिये सेना के कैप्टेन विक्रम बत्रा और कैप्टेन अनुज नायर के साथ 59 जवान वीरगती को प्राप्त हुए इसी ऑपरेशन के दो प्राणों की आहूती दी है। उन सभी के नाम इस कारगिल वार मेमोरियल की दिवार पर दर्ज है। यह कारगिल वार मेमोरियल कारगिल युद का गवा है। आप लोगों के बाए, 1947 से लेकर अब तक इस इलाके में जितने भी शहीद हुए, उन सभी शहीदों की वीर भूमी तैयार की गई है। जिने आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के दाइने। Out of Remembrance, बटालियनों की हिस्ट्री है, जिन बटालियनों ने कारगिल युद के दौरान हिस्टा लिया था। Operation Vijay के कुछ फोटोग्राफ और पाकिस्तान आर्वी के कैप्टर किये गए हत्यार, अमनिशन, इकुमेंट जिने आप लोग देख सकते हैं, इस कारगिल वर मिमोरियल की दिवार पर कारगिल युद के सभी शहीदों के नाम सुनेरे अक्षरों से दर्ज किये गया हैं, आप दिवस की तेरवी वर्षगाट पर उपार सरू बेट किया गया था, इन शहीदों के बलिदान को हम किनी भी शब्दों में बया नहीं कर सकते, हम इने सलाम करते हैं, ये देश इने सलाम करता है, अंत में मैं आप सभी लोगों से यही गुजारिश करना चाहूंगा कि आओ ज शुकर करे सलाम उन्हें, जिनके मुकदर में ये मुकाम लिखा होता है, बड़े ही खुश किस्पत हैं वे लोग, जिनका लहू देश के काम आता है, जय हैं